एक 11-12th class के बच्चे को क्या करना चाहिए? क्या उसको बुक्स पढ़नी चाहिए, क्या उसको वीडियोस देख के चीज़ें सीखनी चाहिए, या फिर सीधा ही बिजनेस में उतर जाना चाहिए बिजनेस करने के लिए? तो किसी ने मुझसे क्वेश्चन पूछा है। देखिए सिंपल सी बात, अगर आप 11-12th में हो ना, इतनी चीज़ों के बारे में मत सोचो। आजकल पता नहीं क्या हाइप क्रिएट हो रखी है कि अगर आप 11-12th में हो तो आपको पैसे कमाने हैं। नहीं कमाने हैं यार, जिनने कमा ली उन्होंने कमा ली है। अगर स्किल डेवलपमेंट के ऊपर ध्यान दोगे तो वो ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अभी आपका टाइम नहीं है पैसे कमाने का। अगर आपके घर की फाइनेंशियल स्टेट बेकार है, आपके घर वाले कहते हैं, आपको डंडे मारते हैं, भाई पैसे दे मेरे को नहीं गुजारा हो रहा, आपके पास खाने पीने के पैसे नहीं है, फिर अगर आप ये सोच रहे हो तो समझ में आती है बात। अगर आपके घर में कोई प्रॉब्लम नहीं है तो मेरे हिसाब से स्किल डेवलपमेंट के पीछे जाओ, सीखो, चीज़ें सीखो, एक्सप्लोर करो, अपने आप को सीखो। देखिए सिंपल सी बात, हमको फर्स्ट नहीं आना है। आज के टाइम पे सबको फर्स्ट आने की पता नहीं क्या जल्दी लग गई है कि भाई हम 20 साल की उम्र में इतना कमा लेंगे, 22 साल की उम्र में इतना कमा लेंगे। क्यों कमा लेंगे यार, क्या करना है हमको इतनी जल्दी करके? हम अपना बचपना, जो टाइम था हमारा जो चीज़ करने का, उस टाइम पे वो चीज़ें नहीं करनी हमको। बचपन में बच्चे को ऐश करनी चाहिए, घूमना चाहिए, मज़े करने चाहिए। 11-12 से कॉलेज लाइफ तक उसको स्किल डेवलपमेंट के ऊपर ध्यान देना चाहिए, यहाँ पे उसको पढ़ना वढ़ना चाहिए। हमारे यहाँ पे बचपन से ही पढ़ो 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 पढ़ो, और उसके बाद 11-12 के अंदर फोकस करा जा रहा है। आज के टाइम पे यूट्यूब पे जो दबाया जा रहा है, आपको कहा जा रहा है कि भाई आप पैसा कमाओ, आप यूट्यूब पे वीडियोस डालो, या फिर आप कंटेंट या फ्रीलांसिंग या फिर कुछ और करो, या मेरा कोर्स ज्वाइन कर लो, या कुछ भी कर लो। सिंपल सी बात, नो डाउट मैं ये नहीं कह रहा कि अगर आप एक साइड इनकम जनरेट कर रहे हो तो वो गलत है, यूट्यूब पे वीडियोस डाल रहे हो गलत है, नहीं, कोई गलत नहीं है। पर एक चीज़ को रियलाइज़ करो, आपके पास स्पेयर टाइम जो है उसको लगाओ, आपकी एजुकेशन हैम्पर नहीं होनी चाहिए इन चीज़ों से। अब एक्सेप्शन हर जगह पे है, कैरी मिनाटी सबसे बड़ा एग्जाम्पल है, उसने अपने स्किल के ऊपर काम किया और वो उसी चीज़ के ऊपर बढ़ता चला गया, उसको पढ़ाई वढ़ाई की जरूरत नहीं पड़ी, वो एक्सेप्शन है। पर आज के टाइम पे मेरे हिसाब से आपका जो भी स्किल है, मैं पढ़ाई की बात नहीं कर रहा हूँ, आपको गाना गाने का शौक है, आपको डांस करने का शौक है, उस चीज़ को इम्प्रूव करते चले जाओ ताकि आप बाद में उसको ढंग से मोनेटाइज कर पाओ। स्टार्टिंग में ही अगर उसको मोनेटाइज करने के पीछे जाओगे तो आप उसकी स्किल को उतना रिफाइन नहीं कर पाओगे।